दोस्तों वेलकम टो माई यूटूब चैनल लाइड के संजीगे दोस्तों मैं आज अपने यूटूब चैनल के माधनम से पुलिस कष्टडी और जुडिसियल कष्टडी के बारे में बताऊंगा और उसमें क्या अंतर होता है इसके बारे में डिस्कस करूंगा इसलिए आप हम किसी आरोपी ब्यक्ति को पुलिस कष्टडी और जुडिसियल कष्टडी में भारती दंड प्रक्रिया सहिता CRPC के तहद हिसाब से रखा गया है पुलिस कष्टडी और जुडिसियल कष्टडी दोनों में संदिग्ध कानून को हिरासत में रखा जाता है जैसे कोई ब्यक्ति पराद करने वाला हो या कर रहा हूँ तो उसको रोकने के लिए ही पुलिस कस्टडी और जुटिस्यल कस्टडी लागू होती है यह से पीसी के अंतरकत आती है जब भी पुलिस किसी बैक्ति को हिरासत में लेती है वह अपने जाच को आगे बढ़ाने के लिए स्यार्पीसी की धरा एक सवरसत के अंतरकत मजिस्टेट से 5 दिनों तक ही सब्कक में माइं जाता हुए जैसे कोई अपराद हो जाता है और अपराद के अंतरकत अıldरूपी जो मुली होता अग prosperity में जाता है तो ँसके मजिस्टेट जो है पंदरा दिनों के लिए उसको हिरासत में रखने का समय मांग सकता है यानि उससे पूछ ताज करने के लिए सिर्पी सिख धराइक्स तहद मांग सकता है एक नियाइक मजिस्ट्रेट किसी भी ब्यक्ति को 15 दिन तक किसी भी तरह की हिरासत में भेजने के पावर रखता है लेकिन कुछ ऐसे कानून होते जिसके तहद कोई पूछे कि क्या 30 दिनों तक कषडी में रखा जा सकता है तो हाँ आपका दिजिएगा कि महाराष्ट संगठित अपराद नियंतर अधनियम उन्हें सुनियान बेकर तहद पुलिस कषडी 30 दिनों तक रखी जा सकती है हाला कि ऐसे कई प्रावधानों जो अबैद गिर्थारी सबने प्रक्रिया सहीथा कि सेक्षेजन 46 के अउसर नहीं हुएं तो इसकी गिर्थारी बैद नहीं मान जाएँगी जैसे पुलिस को जब कभी भी सूचना मिलती है कि कोई बैक्ती अपराद करने वाला होता है या कर दिया होता है उसको रोकने के लिए ही पुलिस उसको गिर्वतार करती है जब इस प्रकार का अपराद संदिग्द बैक्ती पुलिस हवालात में बंद कर दिया जाता है तो उसक संदीत व्यक्ति कि हिरासत किasan 24 घंटों से धिक नहीं हुए जैसे 24 अंदर ही उसके पूलिस प्रभारिज होता है वह उससे पूश्थाज कर सकता है पूलिस उदिकारी का या दायत होता है किस एधिकर 24 जब पॉलिस कशडी से लेकर स्टेशन कोट तक जाती है तोुस तो इस अव्धिक ख़र टुमरे अब बात करते हैं जुडीशेल कशडी का मतलब है कि व्यक्ति कौस मजिस्टेट के आधेस पर जेल में रखा जाता है जैसे जिसे मजिश्टेट के समझ अपराद होता है वह उसको कोट में रखने का आदेस दे सकता है जेल में रखने का आदेस ध्यान रहे पुलिस कषडी में ब्यक्ति जेल में नहीं रखा जाता है लेकिन नियाई कषडी में पुलिस को जेल में रखा जाता है आपने सुना हु होती है आए हम पुलिस कषड़ी और जुटिसलाव कषड़ी के अंतर को समझते हैं उख Self Engineering हाँ कर स्यर्टा है पहला दो опять कि अन्या में और गरतार होता है तो उसको पुली स्थाने में रखे जाती है और जू.- कंषडिय में उसको जेल में रखा जाता है नमबर दू क्या काता है पुलीस कस्टी सब्स करहा होती है । जैसे अगर कहस्डी में है उसको जेल भेद दे तो रहा नाइक कश्डी मनाएगी नमर तीन पुलिस कश्डी में रखे गए आरोपी ब्यक्ति को 24 घंटे के भीतर किसी मजिस्ट्री के सामने पेस करना पड़ता है लेकिन जुडिसियल कश्डी में रखे गए ब्यक्ति को तब तक जेम रखा जाता है जब तक कि उसके खिलाब मामला आदालत में चलता है या उसके आदालत से जमानत नहीं रहाद रहता है या अगर उसको जमानत हो जाती है जो जोता है तो वह जेल में ही रहेगा नंबर चयर क्या काता है पुलिस करश्डी में पुलिस आरोपी ब्यक्ति को मार पीट सकती है ताकि psychiatrist कर ले बहुत इंपॉर्टन है वगर पुलिस करश्डी में पूलिस किकि किसी ब्यक्ति से यास commencer करना चाहिए तो पूश्थाज कर सकता सकता है उसके साथ मार पिड कर रगिए रिकिन हो जाता है तो उसे सीथे जीब ! Benjamin करनाओं वह पुलिस की पिताई से बच जाता है यह अगर की स्विप कर ये तो सबसे पहले नियाधित से आग्या लेना पड़ता है हालांको उसके जेल में राते वे पुलिस उसके खिलाब सबूत जुटाती राती है ताकि सबूतों को जच के सामने पेश करने के आउरोपी को सावित करके अधिक सज़ादी जा सकती है पुलिस कष्ट्री के अधिकतम सीमा 24 घंटे तक होती है लेकिन जुडीशल कर स्टडी में ऐसी कोई अधी नहीं होती है जब तक जिब्ट तक उसकी की जाती एक बार चार से दाखिल हो जाने पर पुलिस के पास आरोपी को हिरास्त करने का करण नहीं बचता जैसे अगर कोई चार से दाखिल हो गई है तब फिर पुलिस उसको कषडी में रखने के लिए मांग नहीं कर सकती है पुलिस कषडी पुलिस द्वारा प्रदान की जा पुलिस कषडी किसी भी अपराद जैसे हत्या लूट अपहरा धमकी चोरी इत्याद के लेकि जाती है जबकि जुदिसियर कषडी को पुलिस कषडी वाले अपरादों के अलावा कोर्ट की अभेलना जमानत खारिज होने जैसे केसों में लागू होती है उपर दिये गए जो भी हमने आपको अंतर बताया उससे अस्पाइश होता है कि पुलिस कषडी और जुटिसियर कषडी दोनों का उद्देश एक ही होता है अर्था दोनों अपराद नियंतर के उपाए हैं लेकिन दोनों के नियमों में काफी अंतर है तो दोस्तों अगर हमार वीडियो अच्छे लगए तो प्लीज चैनल को लाइक करें सब्सक्राइब करें और जो बेल आइकन उसको प्रेक्ट है